एक महत्वपूर्ण सूचना, यह वीडियो केवल एजुकेशन पर्पस के लिए बनाई जा रही है। वीडियो में दिखाया गया कोई भी लेवल, कोई भी कॉल पुट आपके लिए बाइंग रिकमेंडेशन नहीं है। कोई भी ट्रेड करने से पहले आप अपनी खुद की रिसर्च, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह जरूर ले लें। प्रॉफिट एंड लॉस की रिस्पॉन्सिबिलिटी Fund Guruji चैनल की नहीं होगी।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके ही यूट्यूब चैनल Fund Guruji पे। तो कैसी है मेरी Fund Guruji फैमिली? दोस्तों, Crude ऑयल के चार्ट के ऊपर मैंने बोला था मार्केट में सेल ऑन राइज है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो ये सोच के चल रहे हैं कि इतना गिरेगी और कितना गिरेगी, और जैसा मैंने आपको बताया था, जैसा मैंने आपको सिखाया था, वैसा मार्केट ने करके दिखा दिया है। क्या यहां से और गिरेगी या मार्केट यहां से सपोर्ट लेकर Recover करेगी? आज की वीडियो को पूरा देख के जाओगे। Crude oil Natural Gas पर आपको कोई भी डाउट नहीं बचने दूंगा। जितनी भी मैंने एनालिसिस लगानी आज की वीडियो में लगाकर आपको बढ़िया लेवल बताऊंगा। जो आप आज की वीडियो प्रिडिक्शन, जो आज की वीडियो में हम प्रिडिक्शन करेंगे वो आपको दो तीन दिन तक काम करेगी, तो वीडियो को पूरा देखना बनता है। और हाँ दोस्तों, अगर आप ये सोचते हैं कि trading एक गेम है, वीडियो गेम की तरह बस पुट कॉल पुट कॉल खेलना है, पैसा बन जाएगा, तो भाई आप मार्केट में पैसा भरने के लिए आए हो। क्योंकि trading के अंदर ना, trading एक बिजनेस है। trading को एज ए बिजनेस लोगे, यहां पे रिस्क रिवॉर्ड मैनेज करोगे, छोटा सा स्टॉप लॉस देकर बड़े से टारगेट के लिए बैठोगे, क्वांटिटी छोटा रखोगे और जब डिसिप्लिन से trading करोगे तब जाकर के पैसा बनेगा। आपको लगता है बस ये पुट कॉल का गेम है तो रहने दीजिए, आप मार्केट में आए हैं पैसा भरने के लिए, और जो एक्सपीरियंस ट्रेडर है वो पैसा कमाता रहेगा। सीधी सी बात है। मैंने दोस्तों एक कोर्स लॉन्च किया है, अगर आप क्रूड ऑयल पे सीखना चाहते हैं तो क्लास ऑलरेडी फुल हो चुकी है। प्राइस आज नाइट में ही हाइक हो जाएंगे। आठ से दस सीटें बची थी लास्ट, मेरे को हंड्रेड स्टूडेंट तक चाहिए, हंड्रेड स्टूडेंट तक सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रहेगा। उसके बाद मुझे चाहिए नहीं, इसलिए मैं प्राइस बहुत ज्यादा इंक्रीज करने वाला हूं कि मुझे नहीं चाहिए। हाँ, जो मंथली वाला है उसका हाइक हो जाएगा, लेकिन जो बड़े वाला तीन महीने छह महीने उसका सेम रहेगा। तो अगर आप क्रूड ऑयल के ऊपर मेरे साथ एनालिसिस, लाइव मार्केट का एक्सपीरियंस लेना चाहते हो, सीखना चाहते हो, पुट कॉल trading करना चाहते हो, मत आना। मेरा स्टूडेंट जो भी इसके अंदर एनरोल किया है, दस दिन से मैंने एक भी पुट कॉल नहीं दिया। एक भी मैसेज दिखा देना कि हाँ तुमने पुट बताया, तुमने कॉल बताया, सौ पे बाई करो, एक सौ पचास पे टारगेट बुक करो, सौ पे बाई किया तो अस्सी का स्टॉप लॉस रखो, ऐसी कोई भी ट्रेड अगर मैंने दी होगी मैं यूट्यूब छोड़ के चला जाऊंगा, राइट। ये सब लोगों ने अपने दम पे, अपनी मेहनत से trading की है, मैंने उनको सिखाया है, मेरे स्टूडेंट है, they are making good money. आप सोचते रह जाओगे। थ्री डेज का गारंटेड मनी बैक पॉलिसी रखी है मैंने, आकर के सरेआम अनाउंस कर रहा हूं। अगर आपको कोर्स पसंद नहीं आया इमीडिएटली एग्जिट कर लेना, मुझे आकर मैसेज कर देना। आप एप्लीकेशन में भी फीचर है मैसेज करने का और यहाँ पर भी फीचर है, आप जाकर के बड़ी आसानी से ज्वाइन कर सकते हैं। चेक कीजिए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है। पहली बात तो यहाँ पर ना जब मार्केट हिट की तो मेरे मेरे मैक्सिमम स्टूडेंट मुझे बता रहे, सर मैंने पुट मार दिया है, आपने क्या किया, क्या लिया? मैंने कहा मेरे से क्या मतलब है, तुमको जो सिखाया है सेटअप यूज करो। बोला नहीं सर हमने तो पुट मार दिया। मैं कहा अच्छा तुमने पुट मार दिया, वेरी गुड।
देखो मेरे को देख के कितनी खुशी हो रही होगी ना कि मैंने एक सेटअप दिया, मैंने एक रूल बताया, मैंने उनको मल्टीपल टाइम फ्रेम एनालिसिस के, अ, के लिए 10 दिन से लगातार क्लास ले रहा हूँ, लाइव क्लास भी ले रहा हूँ, रिकॉर्डेड वीडियो भी है, मिक्स करके उनको सबसे पहले उनके लॉसेज रोकने के लिए बढ़िया तरीके से एनालाइज करना मार्केट को बताया, उसके बाद आरएसआई इंडिकेटर को मर्ज करके कैसे ट्रेड निकाला जाता वो बताया और सबने धमाका कर दिया, राइट। आप भी धमाका करोगे, आप सोचते रह जाओगे तो फिर सोचते रह जाओगे, मैं क्या बोलूँ। ओके, सबसे पहले आप देख सकते हैं हमने बोला था मार्केट यहाँ से फर्दर कंटिन्यू डाउनफॉल दिखा सकती है और बोलने की जरूरत नहीं है, चार्ट आपके सामने। अब यहाँ पर व्हाट नेक्स्ट, क्रूड में क्या हो सकता है, देखो मेरी एक बात, आपको ऐसा लगता है ना बहुत गिर गई और कितना गिरेगी, तो ऐसा मत सोचा करो। मार्केट में बहुत गिर गई तो और मार्केट गिर के दिखा देगी, आप परेशान हो जाओगे, मार्केट ऐसा कैसे कर सकती है, है ना, ऐसा नहीं होता। मार्केट के पास मल्टीपल सपोर्ट है, आप सोचोगे इस सपोर्ट पर रुकेगी, थोड़ा बहुत रुकने का ड्रामा करेगी फिर तोड़ देगी। आपको मल्टीपल टाइम फ्रेम पर जाकर के एनालिसिस करनी पड़ेगी, सीखनी पड़ेगी, तब जाके पॉसिबल है कि आप यहां पर पैसा बना सकते हैं। अब यहां पर एक ट्रेंड लाइन है, जब तक मार्केट इस ट्रेंड लाइन के नीचे रहेगी, याद रखना मैं अभी डेली टाइम फ्रेम पर हूं, जब तक क्रूड ऑयल इस ट्रेंड लाइन के नीचे रहेगी, फ्यूचर के चार्ट पे डिस्कशन कर रहा हूं, तब तक क्रूड ऑयल यहां से नेगेटिव ही रहेगा, यहां से कोई भी पॉजिटिविटी हम यहां पर नहीं देख रहे हैं, राइट। हम यहां पर कोई भी पॉजिटिविटी नहीं देख रहे हैं। सबसे पहली चीज डेली पर आपको यही बता दूं, मल्टीपल टाइम फ्रेम एनालिसिस करेंगे, डोंट वरी अबाउट इट। लेकिन दोस्तों अगर मार्केट ने कल के लाइव सेशन का, जो लास्ट लाइव, लाइव सेशन का अगर लो तोड़ा, तो नीचे की तरफ जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट एरिया है डबल फाइव डबल जीरो, जो मैं इतने दिन से अपने वीडियोस के थंबनेल में लगाता था, लोग आके कमेंट्स में हंसते थे, सर क्या बात कर रहे हो डबल फाइव डबल जीरो, मैं तो बोल रहा हूँ फाइव थाउजेंड कहीं ना आ जाए गलती से, क्योंकि वो एरिया ब्रेक हुआ तो सीधी यात्रा फिर ये नीचे की कर जाएगा, है ना। तो ये चीजें दिखाई दे रही हैं। अच्छा चलिए जरा आते हैं आवरली टाइम फ्रेम पर। आवरली टाइम फ्रेम पर अगर आप देखोगे तो क्लियर कट ब्रेकडाउन यहां पर दिखाई दे रहा है, और आवरली टाइम फ्रेम पर ये वाला जो एरिया है, ये वाला एक स्विंग लो है। मार्केट अगर गलती से भी इस जगह पर पहुंच गई और यहां से रेजिस्टेंस ले लिया, मैं मार्केट को शॉर्ट कर रहे बगैर नहीं छोड़ूंगा, एक अटेम्प्ट तो जरूर करूंगा सेल करने के लिए। मार्केट में बस ये रिजेक्शन, इस ट्रेंड लाइन से रिजेक्शन ले लिया, I will go for the short position, मैं यहां से शॉर्ट पोजीशन लेना प्रेफर करूंगा, ये मैं बात मैं आपको बता रहा हूं, राइट। अच्छा, डाउन साइड के लिए, डाउन साइड के लिए बहुत आसान है, डाउन साइड के लिए बिल्कुल भी कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। आपका लेवल ड्रॉ किया हुआ है मैंने 5640, इसके नीचे मार्केट सुपर नेगेटिव हो जाएगी और इसके नीचे मार्केट फिर थोड़ा सा आपको डीप करेक्शन दे सकती है। तकरीबन आप मान के चलिए कि यहां से एक, एक, एक रनिंग करेक्शन की भी बात करें तो डबल फाइव डबल जीरो के लिए मार्केट जो है वो जा सकती है। उसके बाद जो नंबर आएगा वो 5400 का भी यहां पर दिखता हुआ नजर आ रहा है। अगर दोस्तों चलते हैं 15 मिनट टाइम फ्रेम पर, तो यहां पर क्लियर आपको एक, कई लोग यहां पर रिवर्सल की उम्मीद कर रहे हैं, करना जायज भी है क्योंकि उनको लगता है इतना गिर गई है और कितना गिरेगी, है ना, ऐसा लगता है ना आपको। तो एक छोटा सा पुल बैक अगर आए तो दुनिया उसको सोचेगी हाँ देखो देखो सपोर्ट पर मार्केट जो है वो रिकवरी करने की कोशिश कर रही है। डब्ल्यू का एक लेग रेडी है, दूसरा लेग ये है, अगर ये यहीं से ऊपर निकल गई तो इसको बोलेंगे कप एंड हैंडल पैटर्न। ऐसा जो होता है उसको बोलते हैं कप एंड हैंडल पैटर्न। अगर ऐसे करके नीचे आया फिर वापस गया तो इसको बोलेंगे डब्ल्यू पैटर्न। अब ये दोनों पैटर्न यहां पर बनने की उम्मीद दिख रही है। तो इन दोनों पैटर्न को देखने के बावजूद भी मुझे, मेरा स्टूडेंट हंस रहा होगा, गुरुजी इन यहां पर कप एंड हैंडल निकला तो भी मैं कॉल नहीं लूंगा, और <laughs> यहां पर डब्ल्यू बना के भी निकला तो भी मैं कॉल नहीं लूंगा। आप भी सोच रहे हो क्या मजाक है, ऐसे कैसे कॉल नहीं लेगा? नहीं लेगा मेरा स्टूडेंट कॉल, उसको स्ट्रेटजी है शेयर की हुई, वो ऐसे थोड़ी ना लगातार 10 दिन से प्रॉफिट में। कमेंट्स भी मिल जाएंगे आपको, मेरा स्टूडेंट कमेंट्स करेगा और अपनी खुशी जाहिर करेगा, अपने गुरुजी ने जो उसको दिया है, जो हथियार दिया है ब्रह्मास्त्र, उसका इस्तेमाल वो कर रहा है, उसकी सफलता का चर्चा आपको कमेंट्स में मिल जाएगा। थोड़ी देर वीडियो के अपलोड होने के 20 मिनट 30 मिनट बाद दोबारा आकर के देखना, मेरे स्टूडेंट आपको कमेंट्स में आपको बताते हुए मिलेंगे स्टोरी, राइट। चलो, तो अगर यहां पर कोई भी पैटर्न निकलता है तो एक हल्का फुल्का स्कैल्प मिल सकता है। क्या बोला मैंने? स्कैल्पिंग मूवमेंट मिल सकता है, मार्केट एक स्कैल्पिंग मूवमेंट दे सकती है। टारगेट होता है छोटे छोटे टारगेट, उसके लिए ऊपर की तरफ जा सकती है। ठीक है, समझ में आया? मेरे लिए मार्केट यहां से घूमकर ऊपर चली जाए या थोड़ा नीचे आकर ऊपर चली जाए, ऐसे जाए, कोई फर्क नहीं पड़ता मेरे लिए। ये थोड़ा सा शॉर्ट टर्म में, शॉर्ट टर्म में हल्का सा एक रिवर्सल आ सकता है। तो 5728 के बाद एक छोटा सा नन्ना सा बीटीपी, स्मॉल एस बीटीपी सुना कभी आपने? आज लिख रहा हूं एस बीटीपी होगा और मैं इस ट्रेंड लाइन के लिए जाऊंगा। अब आप बोलोगे सर ट्रेंड लाइन का नंबर दो ना, तो ट्रेंड लाइन अगर झुकती हुई जा रही तो उसका नंबर बदल सकता है, क्योंकि अगर रुकते रुकते गई तो यहां टच करेगी, खुलते ही गई तो यहां टच करेगी, इसलिए इसका कोई नंबर नहीं हो सकता, ट्रेंड लाइन का कभी कोई नंबर नहीं हो सकता। इसको क्लियर किया तो ये जो रजिस्ट सपोर्ट एरिया हुआ करता था ये बनेगा रेजिस्टेंस 5810 आपका सेकंड लेवल। और यहां पर एक्टिव होगी मेरे स्टूडेंट, यहां पर वो एक्टिव होंगे, कोई भी नेगेटिव पैंडल कैंडल यहां मिल गई तो वो रगड़ देंगे, अगर नहीं मिली तो वो वेट करेंगे। और हां, ऐसा नहीं है कि वो नेगेटिव कैंडल मिल गई तो आंख बंद करके रगड़ देंगे, वो स्टॉप लॉस भी रखेंगे, क्योंकि उनको मनी मैनेजमेंट और रिस्क रिवॉर्ड नहीं मैनेज करना आएगा तो आपकी तरह सर मैं कॉल होल्ड कर रहा हूं, क्यों होल्ड कर रहे हो सर, मुझे लग रहा है ना कि डबल सिक्स डबल जीरो आएगा। अच्छा ऐसे कैसे आएगा भाई?
ऐसे कैसे आ जाएगा? उम्मीद में होल्ड की हुई ट्रेड आपको प्रॉफिट देगा? मानते ही नहीं हो आप लोग, मैं कितना सिखाऊं, कितने दिन से सिखा रहा हूं। जिस ट्रेड में 10% उड़ गया ना, वो ट्रेड आपके खिलाफ हो चुकी है, ऑलरेडी हो चुकी है, आप लेट चल रहे हो, आपको काटना ही पड़ेगा। तो अगर मेरा स्टूडेंट यहां पे शूटिंग स्टार पा गया, इस जगह पर इन्वर्टेड हैमर पा गया, डोजी के बाद रेड कैंडल पा गया, वो बिना शॉर्ट किए छोड़ेगा नहीं, शॉर्ट करेगा डोजी के ऊपर, करेक्ट डोजी के ऊपर एसएल है, कर ले, क्या करेगी, लेगी एसएल ले ले, वो हंस के दे देगा, क्योंकि उसको पता है 100 पर एंट्री कर रहा है, 90 पे एसएल है, ले 10 पॉइंट दे रहा हूं मैं, लेकिन तू गिरी तो जो यहां पर ये लड्डू लेने आए हैं ना, ये कॉल बायर, इनका जब एसएल उड़ेगा ना तो मार्केट सटाक से यहां आएगी, क्योंकि इनको झटके से निकलना पड़ेगा, और जब ये झटके से निकलेंगे तो इनकी सजा, इन, इनकी निकलने की सजा इनको मिलेगी लॉस के रूप में, और वो हमारे स्मार्ट ट्रेडर का प्रॉफिट होगा। आप समझते नहीं हो, आपको लगता है पता नहीं क्या सिखा रहा होगा कोर्स में। कोर्स में जो सिखा रहा हूं ना, अगर पसंद ना आए तो 3 दिन में आपको बोला है मनी बैक गारंटी। अब इससे ज्यादा क्या बोलूं, इससे ज्यादा कोई बोलेगा? किसी को ब-, आपका नाम बदनाम नहीं करूंगा, चुपचाप आपको पैसा रिफंड कर दूंगा, ठीक है, जाओ, कोई बात नहीं, मुझे मैसेज कर देना अलग से, सर नहीं करना आपका कोर्स। ऊपर व्हाट्सअप नंबर है, और कोर्स में भी chat room, personal chat room का ऑप्शन है, कोर्स में ग्रुप चैट रूम का भी ऑप्शन है, मेरे साथ आप ग्रुप में भी रहोगे हमेशा। अब आपकी मर्जी, आपने मानना ही नहीं मानना, क्या करना आपकी मर्जी, राइट। चलो हो गया, समझ में आया। मेरे लिए अगर मार्केट ने इसको भी क्लियर किया तो भाई मेरा आखिरी रेजिस्टेंस एरिया ये है 5860, एक लेवल और मार्केट लपक सकती, मे भी लपक ले, कोई बात नहीं, फर्क नहीं पड़ता। लेकिन ये तो मैं यहां पे तो मैं खुद से बोल रहा हूं, यहां पर अगर मार्केट आती है तो मेरे लिए ये एक सेलिंग पॉइंट हो सकता है, बिकॉज स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है। सेलिंग जोन मैं लिख रहा हूं, सेलिंग जोन है मेरे लिए। ये ऐसी कैंडल छोटा प्लेयर नहीं बनाता, छोटा प्लेयर ऐसी बनाता है, पुद्दी पुद्दी कैंडल छोटी छोटी, ये स्मॉल स्मॉल प्लेयर बनाता है। ये कैंडल बड़े प्लेयर की। यहां मार्केट आ गई, तुम्हें नेगेटिव कैंडल दे रही है, तुम वेट कर रहे हो तो तुम्हें trading नहीं आती, तुम्हें trading नहीं आती। और हाँ, एक और बात बता दूं, मार्केट जैसे नीचे से ट्रेंड लाइन फॉलो कर रही है वैसे ही ट्रेंड लाइन ऊपर से भी फॉलो कर रही है। ये लो, मेरे स्टूडेंट ने यहीं पे शॉर्ट किया था, कब? <laughs> शुक्रवार वाले दिन, और ये धमाका उनको मिला था। मैं एक चीज को लेकर डर रहा था, इतना बढ़िया लोगों ने, मुझे पता है पकड़ा तो सबने होगा, छोड़ा किसी ने नहीं होगा, सबने पकड़ लिया होगा। मैंने जा करके ऐसी मजाक मजाक में लिख दिया, मुझे लगता है कि मार्केट ना सपोर्ट ले रही है, पता नहीं क्या करेगी, डराने वाले कमेंट्स, सपोर्ट ले रही है, पता नहीं क्या करेगी, कहीं Recover करेगी, क्या करेगी, देखना पड़ेगा, ताकि कोई होल्ड ना करे। <laughs> होल्ड करेगा तो गड़बड़ हो जाएगा भाई। इतना बढ़िया मूवमेंट मिला, 100-150 पॉइंट मिल गया क्रूड पर, still you want to hold. वो इतने ढीठ हो गए ना, वो होल्ड करते हैं, पूरा जाते हैं ना, सर स्टॉप लॉस ट्रेल कर रहे हैं ना। मैं कहा ठीक है यार, तुम लोग तो खिलाड़ी बन गए, हम ही बेवकूफ है। अरे नहीं गुरुजी, आपसे तो सीखा, आप कैसे बेवकूफ हो सकते। तो सिनेरियो सिंपल है, अगर मार्केट ने डब्ल्यू पैटर्न या कोई भी पॉजिटिव सेटअप दिया तो इस तरह से बनाएगी, राइट, ऊपर की तरफ।
एनी रिजेक्शन, मैं लिख रहा हूं, any rejection short the market, वो वाली मार्केट है। यहां से STP, STP, any rejection short the market, STP. Level पहला ये, दूसरा लेवल ये, दूसरा लेवल, तीसरा लेवल ये, डबल फाइव डबल जीरो। हिल गए ना लेवल देख के, क्या करें भैया, सेल ऑन राइज है, आप समझोगे नहीं तो ऐसा ही होगा। मार्केट सेल ऑन राइज की है, राइट। चलो बात करते हैं Natural Gas की। सबसे ज्यादा ट्रैप करने में कोई इंडेक्स को महारत हासिल है तो वो ये है। मैंने एक चैनल दिया था, अभी तक उस चैनल के ऊपर नहीं गया है। मैंने बोला था यहां से गिरेगा, गिरा, 86 का लेवल दिया था, 87 के आसपास आया और मुड़ गया। अब क्या होगा, व्हाट नेक्स्ट, व्हाट नेक्स्ट, इस पर क्या होगा? देखो, अगर इस कैंडल का लो ब्रेक कर गई मार्केट, जहां पर मार्केट खड़ी है इसका लो अगर ब्रेक कर गई तो अब थोड़ा सा मामला नीचे की तरफ फिर से बन सकता है। ऊपर के लिए जब तक ये चैनल ना क्लियर करे तब तक कोई भी लॉन्ग पोजीशन लेना सेफ नहीं है। 187 के नीचे हमारा एसटीपी होना चाहिए, एसटीपी, और हमारा 182 का पहला लेवल होना चाहिए। यहां पर ऊपर की तरफ एक पोल एंड फ्लैग पैटर्न जैसा सिनेरियो दिख रहा है, मैं आपको दिखाना चाहता हूं। ये एक पोल एंड फ्लैग पैटर्न जैसा सिचुएशन बना के बैठा हुआ है। अगर मार्केट ने क्लियर किया तो इतनी हाइट ऊपर की तरफ भागने की कोशिश करेगा, लेकिन ये बहुत ट्रैप करता है, Natural Gas ना बहुत ट्रैप करता है। इसीलिए मैं इससे ना अपने स्टूडेंट को बिल्कुल नहीं बोलता कि Natural Gas का ना मूवमेंट मुझे अच्छा नहीं लगता। इसलिए मैं कभी भी अपने स्टूडेंट को पूछता ना, सर Natural Gas करना चाहिए नहीं करना चाहिए, मैं बोलता हूँ यार Natural Gas मैं लाइक नहीं करता। बाकी आपको क्या करना है आप देखो, सेटअप आपके पास है, आप यूज करोगे तो इसमें भी काफी हद तक सफल हो जाओगे, but I don't like natural gas. अगर इस पोल एंड फ्लैग पैटर्न का ब्रेकआउट किया तो एक लेवल 197 यहां तक आने की कोशिश ये कर सकता है, फर्स्ट लेवल। इसको क्लियर किया तो 202, 202 सेकंड लेवल, और नेक्स्ट डे, नेक्स्ट डे 206, ये आपका दिख रहा है मेरे को। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिए बेल आइकन के साथ में। आज के लिए कुछ इतना ही था। Thank you for watching. जय हिंद, वंदे मातरम।